Hello and a very good afternoon to all of you. I am Kinjal and welcome to Adda247. हम आज यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं सेंट्रल बैंक में आई एक अप्रेंटिसशिप के लिए जो वैकेंसी है। याद रखिएगा ये एक ट्रेनिंग टाइप की जॉब होती है जहाँ पर आपको स्टाइपेंड मिलता है और ये कम्प्लीटली कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे होती है। पर इससे रिलेटेड क्या-क्या डिटेल्स है और ये कैसे स्टूडेंट्स के लिए ठीक है, इस एग्जाम का पैटर्न क्या है, एज लिमिट क्या है, ये सारे डिस्कशन हम अभी करने वाले हैं। तो let us start away with the session. तो सबसे पहले याद रखिएगा सेंट्रल बैंक में कुछ टाइम पहले भी ऐसी ही एक वैकेंसी आई थी और इस बार भी वही वही सिमिलर पैटर्न में ये वैकेंसी आई हुई है। तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ जो टेंटेटिव नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो है 3000, तो 3000 वैकेंसीज है और इसका रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है 21 तारीख यानी कल से, और इसकी जो लास्ट डेट है वो है 6 मार्च और टेंटेटिवली इसका जो एग्जाम है वो 10 मार्च में होने वाला है। तो आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम तो ऑफ कोर्स नहीं है to actually prepare for this examination, but अगर आप ऑलरेडी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे थे तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। हालांकि क्योंकि जॉब कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है और ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपका आपका थोड़ा सा बस बैंक को समझने का एक तरीका जो होता है वो आपको मिल जाता है कि बैंक किस हिसाब से काम करता है और बैंक में क्या-क्या जॉब्स होती हैं, तो आपका फंक्शनिंग आपको समझ में आ जाता है। Having said that, SBI clerk apprenticeship, SBI clerk जब निकला था तो उसमें अप्रेंटिसशिप जो लोग करे हुए हैं, जिन्होंने अपना वो पीरियड को ख़त्म किया है, उनको थोड़ा रिलैक्सेशन भी मिला था। तो ये बस एक इंस्टेंस है जिसके बारे में मैं बात कर रही हूँ, इसका इस नोटिफिकेशन से कोई लेना देना नहीं है। ये मैं क्लियरली आपको बताना चाहती हूँ कि यहाँ पर ऐसा कुछ स्पेसिफिकली नहीं लिखा गया है। आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये जो 3000 वैकेंसीज है, ये याद रखिएगा कि स्टेट वाइज ये वैकेंसीज निकलती हैं अक्सर। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो यही है कि आप सिटीजन होने चाहिए इंडिया के, आपकी जो एज लिमिट है वो 1/4/1996 से लेके 31/3/2004 के बीच में ही आपका बर्थ पीरियड होना चाहिए। और याद रखिएगा कि इसके बीच में अगर आपका एज लिमिट है तभी आप एलिजिबल हैं। इसके अलावा आप अगर S T, S C, O B C या P W B D category से बिलोंग करते हैं तो ऑफकोर्स आपको और भी एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन यहाँ पर जो है मिलेगा। आपके पास एक ग्रेजुएशन का पासिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए एटलीस्ट आपका 31/3/2020 तक का। अच्छा, यहाँ पर फिजिकल मेडिकल फिटनेस की भी ये लोगों ने बात करी है और उस पर काफ़ी इन्होंने जोर लगाया कि आप फिजिकली और मेडिकली फिट होने चाहिए, उसका आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए और आप एक ही रीजन से इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में अगर बात करें तो आपका ऑब्जेक्टिव ऑनलाइन रिटर्न टेस्ट है जो ऑब्जेक्टिव टाइप है, और एक आपके पास लोकल लैंग्वेज प्रूफ भी होना चाहिए। लोकल लैंग्वेज प्रूफ का मतलब होता है कि अगर मान लीजिए आप छत्तीसगढ़ से फिल करते हैं फॉर्म तो आपके पास हिंदी, या फिर अगर आप गुजरात से फिल करते हैं तो गुजराती आप समझते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं और बात करना उसमें जानते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो इसके लिए आपके पास एक प्रोफिशिएंट लोकल लैंग्वेज का सर्टिफिकेट होना चाहिए और ये जो सर्टिफिकेट है ये आपको दिखाना होगा, या फिर आपने अपने टेंथ में, ट्वेल्थ में या फिर एट्थ स्टैंडर्ड में या ग्रेजुएट लेवल में इस एग्जाम को पास किया हो, इस लैंग्वेज की एग्जाम को पास किया हो। जैसे मेरा जो स्टेट है छत्तीसगढ़, तो वहाँ पे हिंदी है, तो हिंदी अगर मैंने एट्थ में, टेंथ में और ट्वेल्थ में अपना पासिंग सर्टिफिकेट में मेरे पास हिंदी है, या ग्रेजुएशन लेवल में मेरे पास पासिंग सर्टिफिकेट में हिंदी एज अ लैंग्वेज है, तो मैं एलिजिबल हूँ। ठीक है, रिजर्वेशन आपको क्या क्या मिलेगा और ये कॉन्ट्रैक्ट क्या है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। मैं बहुत ही क्विकली क्विकली इस वाले पार्ट में आ चुकी हूँ और ये वाले पार्ट में इतने जल्दी आने का रीजन क्या है ये मैं आपको समझाती हूँ। पीरियड ऑफ एंगेजमेंट जो है क्लियरली यहाँ पे मेंशन है कि period of engagement shall be of twelve months, मतलब कि आपका जो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा बैंक के साथ, सेंट्रल बैंक के साथ, वो एक साल भर के लिए बनेगा, बारह महीनों के लिए बनेगा। Candidate should be suitable for engagement on the basis of merit list that shall be offered engagement digitally by the bank through apprenticeship portal. मतलब अप्रेंटिसशिप पोर्टल के थ्रू आपको पता चलेगा कि मेरिट लिस्ट में आपका नाम आया है या नहीं आया है। आपको ये जो ऑनलाइन फॉर्म मिलेगा तो bank need to accept it online, और ये जो ट्रेनिंग है ये कमेंस होगी, ट्रेनिंग स्टार्ट होगी, उसकी कब से स्टार्ट होगी आपकी ट्रेनिंग और आपका कब तक ये कॉन्ट्रैक्ट है, ये सब कुछ आपके उस सर्टिफिकेट में लिखा होगा, उस एक्सेप्टेंस लेटर में लिखा होगा जो आपको बैंक प्रोवाइड करेगा। अच्छा, तो एक साल के लिए ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे जॉब है और इसमें टर्मिनेशन के भी बहुत सारे रूल्स हैं कि अगर आप जो है आते नहीं हैं, ऑन जॉब ट्रेनिंग प्रोसेस है बेसिकली, तो अगर आप मान लीजिए the contract shall be terminated if the apprentice does not report at the bank's training venue, अगर आप काम पर नहीं आते, ये सब कुछ नहीं करते हैं, तो ये टर्मिनेशन के भी कुछ कुछ यहाँ पे रूल्स लिखे हुए हैं। हालांकि ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है स्टाइपेंड। अब देखिए बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो बड़ी मुश्किल से अपना ये भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे होते हैं, वो अपना प्रिपरेशन जर्नी भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है कि उन्हें महीने में दस पंद्रह हज़ार कहीं से मिल जाए। बहुत आसान है ये कहना कि इससे अच्छा तो आप ये है कि आप ट्यूशन पढ़ा लो। जो मैं जैसे शहर से बिलोंग करती हूँ, टीयर थ्री सिटी मैं मानती हूँ उसको, तो टीयर थ्री सिटी जैसे शहरों में ट्यूशन की जो फीस भी है वो पाँच सौ रुपये से कम ही है। तो अगर आप कोई ऐसे कोई ऐसे अभ्यर्थी हैं जो एक स्टेट में, अपने स्टेट में रहना चाहते हैं, आप खुद तैयारी करना चाहते हैं और अगर आप अपनी तैयारी को खुद से फंड करना चाहते हैं और आपको सच में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और आप बैंक का एक बार कल्चर भी समझना चाहते हैं कि बैंक में जाकर क्या-क्या काम होता है, आपसे वो कॉलिंग वगैरह कराएंगे, लोन के लिए पूछेंगे, ये सब कुछ वो आपसे जो काम करवाएंगे, तो आपको बैंक का एक बेसिक फंक्शनिंग का भी नॉलेज हो जाएगा।
तो इसके लिए याद रखिएगा कि रूरल और सेमी अर्बन ब्रांचेस में भी पंद्रह हज़ार, अर्बन ब्रांचेस जो शहरी ब्रांचेस हैं वहाँ पे भी पंद्रह हज़ार, और जो मेट्रो ब्रांचेस हैं जैसे कि दिल्ली हो गया या मुंबई हो गया वहाँ पे भी पंद्रह हज़ार ही होगा। तो और इसके ऊपर आपको कोई बेनिफिट, कोई स्टाइपेंड, इसके अलावा कोई अलाउंसेस आपके पास नहीं होंगे कि वो लोग आपको कम्यूटिंग चार्जेस दे रहे हैं। जैसे अगर मान लीजिए आपसे बैंक जो है काफ़ी दूर है, आप हर दिन अगर ट्रैवल कर रहे हैं तो उसका अलग से आपको बैंक खर्चा नहीं देगा, आपको सब कुछ ये पंद्रह हज़ार रुपये में मैनेज करना होगा। ये अच्छी अपॉर्चुनिटीज है, अपॉर्चुनिटी है उन कैंडिडेट्स के लिए जो आ, सच में जिनको ज़रूरत होती है for to get a job immediately, तो ये उनके लिए है। अच्छा, हालांकि इसमें भी आपको एग्जाम क्वालिफाई करना होता है, तो ये मैं आपको बता दूं कि क्या क्या आपका एग्जाम होगा। आप, आपको apprentice shall be credited one casual leave in every month, no other types of leave, मतलब आपको महीने में एक लीव मिलेगी, ये तो सारी जॉब में होती है कि महीने में एक या दो ही लीव मिलती है, और आपको टोटल चार कैजुअल लीव मिलती है साल भर में। और लीव जो एक्यूमुलेट होती है अगर वो एग्जॉस्ट हो जाती है। डेली जो वर्किंग आवर्स है वो ऐसे ही होते हैं जैसे आपके क्लरिकल स्टाफ में होते हैं। बेसिकली बैंक क्लर्क <clears throat> की ट्रेनिंग जैसा ये एक नोटिफिकेशन है। अच्छा, आगे चलते हैं, आम, समझते हैं कि what is the what is the this thing. ये रहा, ये मिल गया मुझे। हाँ, रिलैक्सेशन uh, एज कि अगर आप एसटी या एससी हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन होगा। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं जो non creamy, specifically non creamy, तो आपको तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं तो टेन इयर्स, अगर आप नाइनटीन एटी फोर राइट से हैं तो फाइव इयर्स, और अगर आप विडो डिवोर्स्ड वुमेन हैं जो लीगली सेपरेटेड है अपने हस्बैंड से और उनकी अभी फिर से शादी नहीं हुई है तो उस कंडीशन में आपको थर्टी फाइव इयर्स मिलेगा। और फिर अगर अगर आप जनरल हैं तो, अगर फिर आप ईडब्ल्यूएस है तो थर्टी एट, ओबीसी है तो फोर्टी, इस तरीके एस टी एस सी है तो फोर्टी, इस तरीके से आगे। ये एक बार अच्छे से पढ़ लेना कि age concession up to the age of thirty five years for general. अगर आप मान लो विडो हैं, सेपरेटेड हैं तो पैंतीस साल। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं और आप विडो, डिवोर्स या सेपरेटेड हैं तो थर्टी एट ईयर्स, और फिर फॉर ओबीसी, और similarly forty years for S T and S C candidate. आगे चलते हैं, एक बार जल्दी से अपन पैटर्न की तरफ चलते हैं कि what is the pattern of this examination, और फिर उसके बाद हम जो है सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, एप्लीकेशन फीस क्या है? तो जो पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स हैं उन्हें four hundred rupees plus GST देना पड़ेगा फॉर एप्लीकेशन फीस। अगर जो एसटी या एससी या ऑल वुमेन कैंडिडेट, जितनी भी महिलाएं हैं या ईडब्ल्यूएस से हैं आप या एसटी या एससी हैं, तो उनके लिए six hundred rupees plus GST. और जो बचे हुए कैंडिडेट हैं, मतलब आप जनरल हैं और अगर आप मेल हैं तो उस कंडी या ओबीसी है तो उस कंडीशन में आपको आठ सौ रुपये और जीएसटी आपका जो है फॉर्म का प्राइस है। ठीक है, आगे चलते हैं। आ, एक मिनट बस ये यहाँ पर। अच्छा, कितने ऐसे लोग हैं जो ऐसी वैकेंसीज में अप्लाई कर चुके हैं पहले? एक बार येस या नो में बता देना, एक बार येस या नो में आप अपना जो है आंसर दे देना कि अगर आप अप्लाई कर चुके हैं इस वैकेंसी के लिए ऑलरेडी तो, या आपने कभी कोई अप्रेंटिसशिप के लिए आपने अप्लाई किया था तो। आ, ये रहा। स्टेट वाइज वैकेंसीज की अगर हम बात करें तो आपको पता होगा सेंट्रल बैंक का पहले भी जो अप्रेंटिसशिप का नोटिफिकेशन आया था उसमें भी यही लिखा हुआ था कि आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा और फिर इंटरव्यू भी होगा। तो इस बार भी आपका इंटरव्यू भी रहेगा। तो यहाँ पे अंडमान निकोबार में आपकी स्टेट वाइज वैकेंसी वन है, आंध्र प्रदेश में हंड्रेड वैकेंसी है, अरुणाचल प्रदेश में दस, असम में सत्तर, बिहार में दो सौ दस, चंडीगढ़ में ग्यारह, छत्तीसगढ़ में सेवेंटी सिक्स और उसमें डिवीजन ऑलरेडी दिया हुआ है जो आप डिटेल में देख सकते हैं। जैसे छत्तीसगढ़ में यहाँ दिया है कि आ, आपका ये जो भोपाल अंबिकापुर रीजन है वहाँ फोर्टी, रायपुर में थर्टी सिक्स। सिमिलरली गुजरात में तीन वैकेंसीज हैं, दिल्ली में नब्बे वैकेंसीज हैं और अच्छा नहीं, गुजरात में दो सौ सत्तर वैकेंसी है। तो ये क्या था? अच्छा ये Ahmednagar, this is Dadra Dadra and Nagar Haveli. तो दादर एंड नागर हवेली में तीन वैकेंसीज हैं, बट गुजरात में तो दो सौ सत्तर वैकेंसीज हैं। हरियाणा में नाइन्टी फाइव वैकेंसीज है, हिमाचल प्रदेश में छब्बीस, जम्मू एंड कश्मीर में आठ, झारखंड में सिक्सटी, कर्नाटका में एक सौ दस, केरला में एटी सेवन, लद्दाख में दो और एमपी में तीन सौ वैकेंसीज हैं। महाराष्ट्र में तीन सौ बीस वैकेंसी है। और फिर इसको रीजन वाइज भी डिवाइड कर दिया गया है कि मणिपुर में आठ, मेघालय में पाँच, मिजोरम में तीन, नागालैंड आठ, उड़ीसा अस्सी, पौंडीचेरी में थ्री वैकेंसीज, पंजाब में एक सौ पंद्रह वैकेंसीज, राजस्थान में एक सौ पाँच वैकेंसीज, सिक्किम में बीस, तमिलनाडु में वन फोर्टी टू, तेलंगाना में नाइन्टी सिक्स, त्रिपुरा में seven. Going further, UP has three hundred and five, which is a very good vacancy. Age limit twenty eight है बेटा। उत्तराखंड में थर्टी और वेस्ट बंगाल में वन नाइन्टी फोर वैकेंसीज है। ठीक है, तो आ, मेरे हिसाब से I have given you all the possible details here. मैंने कुछ मिस आउट तो नहीं किया है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप डेफिनेटली पूछ सकते हैं कि मैम ये वाला डाउट है, ये आप क्लियर कर दीजिए। हम कमेंट सेक्शन में आपको इसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। एक बार थोड़ा सा यहाँ पे अपन सर्च कर लेते हैं, कहाँ गया? हम्म, एक मिनट, मैं आपको इसमें से पढ़ के बता देती हूँ। हम्म, एज लिमिट ट्वेंटी एट है बेटा, age limit is twenty eight. Fourteen November nineteen ninety three, OBC general non creamy category. देखो तीन साल का रिलैक्सेशन है, बट मुझे लग रहा है आपका तीन से ज्यादा हो चुका है।
सर्टिफिकेट आपको जरूरी होगा टू प्रूव करना कि आप ओबीसी से हैं या नॉन क्रीमी लेयर से हैं या जो भी हैं। हम्म, देखिए सिलेक्शन प्रोसेस में क्लियरली लिखा हुआ है कि ऑनलाइन आपका रिटर्न टेस्ट होगा जो ऑब्जेक्टिव इन नेचर होगा, और इसमें आपके पास क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश, जीए ये सब कुछ मांगा है। कहाँ ये, यहाँ कहाँ है? <clears throat> हम्म, ये रहा सिलेक्शन प्रोसेस जो है, ये रहा आपका, जिसमें आपका रिटर्न और इंटरव्यू सब कुछ है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए ऑब्जेक्टिव टाइप, टाइप आपका एग्जाम होने वाला है। जो ऑनलाइन आपका रिटर्न एग्जामिनेशन है वो पांच पार्ट में होगा। तो यहाँ पे आएगा आपका quant, English, reasoning, computer aptitude, और फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा basic retail liability products, basic retail asset products, basic investment products और बेसिक इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स। ये जो चार पांच चीजें हैं ये बैंकिंग से रिलेटेड चीजें हैं, बट आपको ये बिल्कुल बेसिक बेसिक जानना है कि बेसिक आपका इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं जो बैंक आपको प्रोवाइड करते हैं या इन जनरल जो इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स होते हैं। इसके अलावा बेसिक इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स क्या-क्या हैं, बेसिक रिटेल एसेट प्रोडक्ट क्या-क्या है और बेसिक लाइबिलिटी। तो याद रखिएगा कि जो आपका क्लरिकल का एग्जाम है बहुत उससे क्लोज है, but at the same time उन्होंने तीन चार चीजें जो कुछ है वो ऐड कर दी है। तो ये आपका सिलेबस हो गया क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश, अ, के अलावा आपको कंप्यूटर नॉलेज और ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। अच्छा, सिलेक्शन आपका मेरिट वाइज होगा, फिर उसके बाद आपका लोकल लैंग्वेज प्रूफ होगा, followed by interview as well. तो ये है आपका, अ, पूरा पूरा नोटिफिकेशन। मैंने ऑल पॉसिबल एरियाज को कवर कर लिया है कि चाहे वो एलिजिबिलिटी हो, एज क्राइटेरिया हो, एज का रिलैक्सेशन हो, tenure of this contract is of one year. तो जितने भी वो स्टूडेंट्स हैं, ओम कनाड़े, यस, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अ, जिन्हें अभी तक के ऐसा लग रहा था कि अरे कोई भी हमारे पास नौकरी नहीं है, हमें अपने आप को अफोर्ड करने के लिए, हमें इस तैयारी के पीरियड को अफोर्ड करने के लिए हमें ज़रूरत है एक नौकरी की, तो आप इस नौकरी का हिस्सा डेफिनेटली बन सकते हैं। एज लिमिट बार-बार बच्चे पूछ रहे हैं, मैं फिर से एक और बार आपको बता देती हूँ। ये रही, यहाँ पे क्लियरली लिखा है कि 28 इयर्स तक की आपकी एज लिमिट है। मतलब आप अगर 1/4/1996 से आप 31/3/2004 के बीच के पीरियड में आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आपको, अ, आप एलिजिबल हैं अगर आप जनरल हैं तो। बट जस्ट इन केस अगर आप एस टी, एस सी या ओबीसी हैं तो उसके लिए आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, और वो रिलैक्सेशन मैं आपको यहाँ पे क्विकली बता देती हूँ। हाँ।
रिलैक्सेशन वही है यार जो सारे ये रहा। हाँ, तो आपका जो रिलैक्सेशन है एसटी और एससी कैंडिडेट्स के लिए है for five years. Similarly OBC non creamy layer के लिए है तीन साल। अगर आप पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी से हैं तो दस साल। गवर्नमेंट सरकारी सरकारी बैंक में ही आप नौकरी करेंगे पर कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है, जिसको हिंदी में हमारे यहाँ संविदा भी कहते हैं, तो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है। आ, रूमी आने वाला होगा बहुत जल्द। नहीं, एक साल के बाद आपका कॉन्ट्रैक्चुअल पीरियड खत्म हो जाएगा, एक साल के बाद वो आपको कंटिन्यू करेंगे ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा है। वो बैंक के हाथ में है और बैंक आपको नौकरी देगा या नहीं, बट याद रखिए ऐसा सिर्फ यहाँ पर लिखा हुआ है, एक साल के ही लिए होता है। ये आपका एक समझिए ये ट्रेनिंग जैसा होता है, जिनको बैंक की नौकरी करनी ही है फ्यूचर में, थोड़ी बहुत ट्रेनिंग अभी मिल जाए तो ये उस हिसाब से एक जॉब है। हम्म हम्म ठीक है, तो आई होप मैंने आपको सारी डिटेल्स बता दी हैं। आप इस नौकरी की तैयारी भी कर सकते हैं हमारे साथ इसी चैनल पर। आपको जितने जो सब्जेक्ट्स हैं, क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश और कंप्यूटर, इन सभी की क्लासेस यहाँ पर मिल जाएंगी, तो आप वो सारी क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं। ये ऐसी जॉब्स के रिगार्डिंग अपडेट देना हमारा फ़र्ज़ है, तो प्लीज़ मेक श्योर करें कि आप इस चीज़ को अप्रिशिएट करें कि हम एटलीस्ट आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन देते रहे हैं टाइम टू टाइम। हो सकता है आप वो कैंडिडेट ना हो जिसके लिए ये नौकरी बनी है, बट कोई और ज़रूर इस दुनिया में होगा वो कैंडिडेट जिसको ये नौकरी की ज़रूरत होगी। ठीक है, तो आप आई होप मैंने आप सभी की मदद करी होगी। बाकी आप सभी से मिलकर, आप सभी की हर दिन इंग्लिश की क्लासेस होती है इसी चैनल पर शाम छः बजे। Thank you and have a nice day ahead.